स्वामीनाथन आयोग ने जो किसानों के संबंध में रिपोर्ट जारी किया, उस रिपोर्ट को आज तक इन्होंने कॉरपोरेट के प्रभाव में आके लागू नहीं किया, बल्कि उसी के विरोध में 3 कृषि कानून लेकर चले आए। इन्हीं के कारण 750 हमारे माता पिता दिल्ली के बॉर्डर पर तड़प तड़प के मारा है इन्होंने। जब हम अमेरिका की तरफ रोटी के लिए मुंह ताक रहे थे, वही हरियाणा और पंजाब हरित क्रांति करके पूरे देश को रोटी का देने का काम किया। 1600 करोड़ रुपया बहुराष्ट्रीय कंपनियों को, कॉर्पोरेट घराने को माफ कर दिया गया, लेकिन किसानों को 50,000 माफी ना दी गई और हजारों हजार किसान आत्महत्या किए हैं। पता है ना आपको? मोटा चंदा दो यहाँ और देश की अकूत संपत्ति लूट लो। गांव में कुआं पर पानी पीने तक जो है पिछड़े वर्ग के लोगों को नहीं देता था, पर फिर यही व्यवस्था ये लाना चाहते हैं। क्या इन्होंने राष्ट्रवाद का काम किया? क्या ये देश हित में काम किया? संविधान में जितना कानून लोग 10 साल के दरमियान में लोकसभा के अंदर जितने भी संविधान में कानून बनाए, एक भी कानून पर संविधान लोकसभा के अंदर डिबेट होने नहीं दिया। क्या यही लोकतंत्र है?
अब हमसे थोड़ा सा जवाब सुन लीजिए।
हाँ,
अगर मोदी जी हट जाते हैं, राहुल जी आते हैं, तो क्यों 2014 में जो भाव थे, महंगाई थी, क्या वापस से आ जाएगी? 60 रुपया पेट्रोल हो जाएगा, सिलेंडर 400 हो जाएगा, सब कुछ जो महंगाई था क्या पहले जैसे महंगाई बच कम हो जाएगा? ये बताइए।
निश्चित तौर पर जो कॉरपोरेट घराने के द्वारा हमारे माथे पर जो अकूत संकट डाला गया है, अकूत संकट जो डाला गया है, उस संकट से हमें निजात मिलेगी, उस संकट से हमें निजात मिलेगी और हमें उसकी पूर्ण आशा है। ठीक है, उसकी हमें पूर्ण आशा है।
एमएसपी से क्या महंगाई फिर से नहीं बढ़ेगा?
एमएसपी से महंगाई नहीं बढ़ेगा, बल्कि एमएसपी से हिंदुस्तान की कायाकल्प होगी, कायाकल्प होगी।
अच्छा, तो एक बात, सरकार में बैठे जो लोग हैं वो भी थोड़ा बहुत जानकार है, उनको सलाह देने वाले भी लोग।
वो जानकार ही नहीं है, बल्कि आपको मालूम होनी चाहिए कि स्वामीनाथन आयोग जो बनी थी, स्वामीनाथन जिनको भारत रत्न दिया गया है, इन्हीं लोगों के द्वारा स्वामीनाथन आयोग बनी थी। और स्वामीनाथन आयोग ने जो किसानों के संबंध में रिपोर्ट जारी किया और उस रिपोर्ट को आज तक इन्होंने कॉरपोरेट के प्रभाव में आके लागू नहीं किया, बल्कि उसी के विरोध में 3 कृषि कानून लेकर चले आए। और उसी के विरोध में आपने देखा कि किसान जो साल भर आंदोलन करते रहे दिल्ली के बॉर्डर पर, आज भी आंदोलन में है। 750 हमारे देश के रहनुमा किसान जो हमें रोटी देने का काम करते हैं, जो हमारे धरती का भगवान है, इन्हीं के कारण 750 हमारे माता पिता दिल्ली के बॉर्डर पर तड़प तड़प के मारा है इन्होंने, तड़प तड़प के मरा है और इन्हीं के कारण मरा है।
तो क्या पंजाब में ही केवल किसान है, अपने बिहार में नहीं?
जी नहीं, पूरे पूरे हिंदुस्तान के किसान वहां थे। गलत बात। इन्होंने पंजाब के वो बहादुर माता पिता हमें हैं जिन्होंने हरित क्रांति करके पूरे भारत को रोटी देने का काम किया। जब हम अमेरिका की तरफ रोटी के लिए मुंह ताक रहे थे, वही हरियाणा और पंजाब हरित क्रांति करके पूरे देश को रोटी का देने का काम किया। उसको हम 100-100 बार सलाम उस माता पिता को करते हैं जिन्होंने मुझे रोटी देने का काम किया। और इन्होंने तो रोटी छीनने का काम किया, इन्होंने रोटी छीनने का काम किया कृषि कानून ला करके। ये बात समझिए कि ये जनहित में कहीं से भी नहीं है, पूरे तौर पर जन विरोधी हैं। जहाँ हमको गफलत में लेकर के हमको बड़े सपना इन्होंने दिखाया, अच्छे दिन का सपना दिखाया, किसानों को दूना आमदनी की सपना दिखाया, नौजवानों को रोजगार का सपना दिखाया, लेकिन सारे के सारे सपने धरे रह गए और कॉरपोरेट के पक्ष में इन्होंने कानून बनाते चला गया।
तो क्या रोजगार में केवल सरकारी नौकरी ही रोजगार माना जाएगा?
रोजगार सबसे पहले हमारे देश की जनता के हमारी जो हालात है, जब हम बच्चे को जब शिक्षा पूंजीवादी हो गया तो कतरे कतरे लगाकर सबसे पहले बच्चे को, हमारे यहाँ ढेर सारे उम्र दराज लोग बैठे हुए हैं खड़ा हैं, हम अपने बच्चे को पढ़ाने के जो भी 2 बीघा 2 बीघा जमीन था उस बेच करके सबसे पहले उसको पढ़ाया। अब हम पूंजी कहाँ से लाएंगे, अभी हमको बताइए। अब हम हाँ
पढ़ने के लिए पैसा लगता है, तो पढ़ने के लिए पैसा लगता है ये नहीं, फिर ये सब सरकार के लिए है। सरकार तो सब फ्री के लिए, किताब से लेके सब कुछ तक
आपकी हो सकती है, आपकी हो सकती है।
18% जीएसटी भी लिया जाता है।
लेता है उससे नहीं, इनके पास पैसा उससे, हम लोग को गरीब से क्या लेगा?
हाँ सुनिए सुनिए सुनिए, भारत में दो शिक्षा है, वैसे इनको मालूम होगा या नहीं मुझे मालूम नहीं।
अरे हम लोग सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं,
हाँ हाँ, सरकार पर वो जमाना चला गया।
कहाँ है
दो शिक्षा है, एक सुविधा युक्त है और एक सुविधा विहीन है। एक सुविधा युक्त पैसे वाले लोगों के लिए सुविधा युक्त शिक्षा है और एक शिक्षा गरीबों के लिए सुविधा विहीन है।
एमपी का वो पैसा वाला
जो आप सर्वेक्षण कर सकते हैं, हमारे बच्चे जब सरकारी स्कूल में जाते हैं कोई सुविधा नहीं है वहाँ।
आज है ये राम राज,
और वही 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 जो है सो प्राइवेट स्कूल में जहाँ पूरे संसाधन है, उनका और हमारे बच्चे के शिक्षा में डिफरेंट है।
अच्छा, मोदी जी शिक्षा में महंगाई ला दिए, बच्चे को पढ़ाने के लिए जमीन बेच दिए, रोजगार कराने के लिए पैसा नहीं। मोदी जी PMEGP योजना के तहत 50 लाख तक का लोन दे रहे हैं, 35% सब्सिडी।
लोन है, ये लोन है, लोन, फिर उसको जोड़, लोन है, वो कर्ज है। एक तरफ जमीन बेचकर बच्चे को पढ़ाया, फिर आप जिंदगी भर वो लोन लेकर के माथा में हेडल लेकर मरो। वो लोन है, वो रोजगार फ्री में देने के लिए लोन है, इस बात को समझिए, लोन है। एक तरफ आप जानते हैं ना कि 1600 करोड़ 1600 करोड़ रुपया बहुराष्ट्रीय कंपनियों को, कॉर्पोरेट घराने को माफ कर दिया गया, लेकिन किसानों को 50,000 माफी ना दी गई और हजारों हजार किसान हत्या किए हैं। पता है ना आपको, विदर्भ के इलाकों में हजारों किसान हत्या किए हैं। ये देश के नरभक्षी हैं, ये देश के हत्यारा हैं और जनता के कहीं से भी हिमायती नहीं है। और जानिए आप लोग, आज रिपोर्ट मिला है केजरीवाल के संबंध में जिन लोगों ने गवाह दिया था, जिनके गवाह के बल पर जो है सो केजरीवाल जेल गए हैं, उन सारे लोगों को बीजेपी के अलायंस ने टिकट दे करके चुनाव लड़वा रहा है। इस बात को जान जाइए आप लोग।
यानी केजरीवाल को भी एक साजिश के तहत जेल में,
पूरे साजिश है, पूरे पूरे एक रुपया उनके भ्रष्टाचार खिलाफ नहीं पकड़ाया है। किसी गवाह के, किसी के बोलने के आधार पर, केस आधार क्या, जो 55 करोड़ रुपया लिया वो फ्री है।
हेमंत सोरेन भी निर्दोष है तब
अब उसके नाम पर भी कुछ नहीं है, उसके नाम पर भी कुछ नहीं है।
लालू जी के नाम पर कुछ नहीं है।
आप बोलिएगा, आप बोलिएगा।
ना। अच्छा, इलेक्टोरल बॉन्ड की जो बात कर रहा है, तो चंदा तो सबको मिला है, कांग्रेस को भी।
वो चंदा नहीं था, वो था चंदा दो और धंधा लो।
हाँ, क्या था वो? यानी कांग्रेस को भी तो चंदा आया था।
वो नहीं, चंदा हम मानते हैं चंदा, लेकिन बीजेपी वालों ने मोटा चंदा लो और धंधा लो का जो है तो रूल एंड रेगुलेशन लागू किया। चंदा मोटा दो, मोटा चंदा दो यहाँ और देश की अकूत संपत्ति लूट लो, ये रूल अपनाया इन्होंने।
अच्छा, इन किसी कारणवश अगर बीजेपी की सरकार आ गई तो फिर देश का क्या स्थिति रहेगी?
देश का क्या हालात होगी भरसक जानने वाले लोग जान रहे हैं। लोकतंत्र ना बचेगा, संविधान नहीं बचेगा, फिर वो सामंती राज की तरफ हमें ले जाना चाहते हैं, फिर राजाओं की राज तरफ ले जाना चाहते हैं।
राजतंत्र आ जाए।
और गांव में कह देते हैं, गांव में जो मैंने सामंती व्यवस्था देखी है ना, कि गांव में कुआं पर पानी पीने तक जो है पिछड़े वर्ग के लोगों को नहीं देता था, पर फिर यही व्यवस्था ये लाना चाहते हैं। मनुवादी व्यवस्था के हिमायती हैं, ये मनुवाद को लाना चाहते हैं हिंदुस्तान की धरती पर, और भारत की जनता मनुवाद को कबूल नहीं करेगी। उससे मुकम्मल जो है सो पूरा दो दो हाथ करने का काम किया, सामंती व्यवस्था से लड़ने का काम किया, सामंती मानसिकता को तोड़ने का काम किया। हम सामंती व्यवस्था को अंतिम सांस तक लागू नहीं होने देंगे।
चचा जो है कि काफी अच्छा खासा जो है कि जानकारी दिए। चचा, मोदी जी आएंगे कि ना जी?
मोदी जी तो पूरा आते हैं भारतवर्ष में, पूरा भारत कोई रोकने कौन कौन नाराज है?
पूरे भारतवर्ष में आते हैं, लेकिन कुछ लोग नाराज हैं, कुछ लोग नाराज हैं, बहुत लोग नाराज हैं,
कोई नाराज नहीं होगा, मोदी जी आने वाले हैं।
आने वाले हैं।
हाँ,
लोग आ जाएंगे तो सब बेच देंगे।
अरे बेच कहाँ देंगे? तुम ही बताओ बाबू कि हिंदुस्तान को बचाने वाला कौन होता है?
हिंदुस्तान को तो आजाद दिलाए तो वो अपने महापुरुष थे, वो लोग बचाए थे ना जी। मोदी जी कहाँ से बचाए?
नहीं, मोदी जी तीनों देश में आए हैं,
कौन देश में?
मध्य प्रदेश और अमेरिका।
अमेरिका, मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश अपने देश में है, अमेरिका विदेश में है।
नहीं, नहीं, मोदी जी ऐसा आदमी, मोदी जी जैसा आदमी कोई देश में नहीं होगा।
अच्छा चाचा, आप थोड़ा सा हमको ये बताइए, नीतीश कुमार शराब बंद किए हैं।
अरे शराब बंद किए के बेकार कर दिए।
नीतीश कुमार, तो शराब वराब मिलता है?
हाँ तो ना ना मिलता है नहीं मिलता है कोई बात छोड़ो, लेकिन शराब मिलने से नहीं कहते हैं।
हाँ।
मोदी जी ऐसा काम किए है ना कि हिंदुस्तान में कोई नहीं कर सकता।